हलो गाइस तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि यदि आपके पास में जियो का सिम कार्ड है और उसमें से आपने डैनिक कोटा में से कितनी एंबी को यूज कर लिया और कितनी एंबी अभी तक बच्ची हुई है या फिर आपका मंतली प्लान है जिसमें आपको एक महीने क कि एंबी साथ में मिलती है तो उसमें से कितनी एंबी खर्च हो गई है और कितनी एंबी अभी तक आपके पास में बच्ची हुई है तो दोस्तों वीडियो को पुरा एंड तक ज्यान से देखना है मैं आपको पुराई स्टेप बाई स्टेप बताने वाला हूं तो दोस्तो जीettu में MB को शेयक करना के लिए आम तोर पर दो तरीके हैं पहला तरीका है आपको प्लै स्टोर से Jio या My Jio Application डाउनलोड करके अपने मोबाईल में इस्टॉल करना है और आपके Jio Mobile Number से Registration करके आप उस application के मादियम से भी शेयक कर सकते हैं दूसरा तरीका जो मैं आपको बताने वाला हूँ बिना एपलिकेशन डाउनलोड किये जंजट मारी के तो उसमें आपको अपने मॉबाइल में जियो के कुछ अंक होते हैं वो डाइल करके आपको मेसेज के दुआरा आप उसमें एमबी को चेक कर सकते हैं कितनी एमबी आपके पास में बची हुई है तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मॉबाइल में डाइलर ओपन करना है और यहां से आपको डाइल करना है 1299 1299 लिखकर आपको अपने जो जियो की सिम कार्ड है उससे आपको डाइल करना है डाइल करते ही कुछ सेकेंड में कॉल ओटोमेटिकली कर जाएगी और आपके पास में कुछ इस परकार का मैसेज आएगा मैसेज में लिका हुआ है बैलेंस फॉर जी ओ नंबर आपके आगे मोबाइल नंबर लिके हुए होंगे फिर आपका फलान है जो एमबी जिसके हिसाब से मिलती है वो लिका हुआ होगा उसके बाद में देखिए डाटा 283.82 एमबी आउट और 1.5 जी बी डे यानि डेट जी बी में से 283.82 एमबी मेरे पास में अभी बचसते है तो दोस्तों इस परकार से आप भी अपने जी ओके सिम कार्ड में से 1299 डाइल करके आप चेक कर सकते हैं कि आपके प्लान या आपके डेनि कोटा में से कितनी एमबी आपके पास में बची हुई है और कितनी हमबी खर्च हो गई है तो दोस्तों यदि आपको हमारा वीडियो पसंद है तो लाइक, शेयर, कमेंड और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जुरूर करें दोस्तों तन्यावाद